वल्लभाधीश की जय, गोसाई जी परम दयालु की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री गिरिराज धरण की जय, श्रीनाथ प्यारे की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे। सब वैष्णवन को जय श्री कृष्ण। आप श्रवण कर रहे हैं दो सौ बावन Vaishnav Varta. आज दो सौ चौबीसवां दिवस, भाग दो सौ चौबीस। अब श्री गुसाई जी के सेवक स्त्री पुरुष ब्राह्मण पूर्व में रहते जाके स्त्री को श्री गोवर्धन नाथ जी याही देशों ले पधारे, तिनकी वार्ता को भाव कहते हैं। सो सब वैष्णव को जय श्री कृष्ण। भाव प्रकाश। ये स्त्री पुरुष दो ही तामस भक्त हैं। लीला में स्त्री को नाम नवांकुरी है और इनको रूप बहुत ही सुंदर है। प्रतिक्षण इनकी देह में भाव के नवीन अंकुर उत्पन्न होते हैं, ताते ये श्री ठाकुर जी के मन को हरत हैं। और नवांकुरी की एक सखी और है, उनको नाम चंचला है, सो यहाँ पुरुष भयो। ये दो नंदा ते प्रकटी हैं, ताते उनके भाव रूप हैं। वार्ता प्रसंग एक। सो एक समय श्री गुसाई जी आप श्री गोकुल ते श्री जगन्नाथ जी के दर्शन को पधारे हते, तब इनको श्री गुसाई जी के दर्शन भये, सो साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम के दर्शन भये। तब इन ब्राह्मणन ने श्री गुसाई जी को विनती करी, जो महाराज मोको नाम सुनाइए और कृपा करके मोको अपनी शरण लीजिए। तब श्री गुसाई जी उन स्त्री पुरुषन को आज्ञा किए जो आगे आओ। तब श्री गुसाई जी आप उन स्त्री पुरुषन को नाम सुनाए, ता पाछे उन ब्राह्मणन ने यथाशक्ति भेंट करी। तब दूसरे दिन उन स्त्री पुरुष को उपवास कराए, पाछे ब्रह्म संबंध कराए। ता पाछे श्री गुसाई जी आप भोजन किए, सो मुख शुद्धार्थ आचमन करके बीड़ा आरोगे और सब ब्रजवासी सेवक टहलुआन को महाप्रसाद लिवायो। पाछे वे स्त्री पुरुष दो जने महाप्रसाद लिए। पाछे वह ब्राह्मण ने श्री गुसाई से विनती करी, जो महाराज मोको कृपा करके श्री ठाकुर जी की सेवा पधराए दीजिए, सो मैं सेवा करूंगा। तब श्री गुसाई जी आप कृपा करे वह ब्राह्मण के माथे सेवा पधराए दिए और सब सेवा की रीत भांत दिखाई। तब ऐसे करत कितने के दिन बीते, ता पाछे श्री गुसाई जी आप वहां ते विजय किए तो श्री गोकुल पधारे। सो वे ब्राह्मण स्त्री पुरुष श्री गुसाई जी की कृपा ते भले भगवदीय भई। सो वह ब्राह्मण की स्त्री को श्री गुसाई जी विषय बड़ो दृढ़ विश्वास होता, सो ताके लिए श्री गोवर्धन नाथ जी उनकी सेवा मानते और उनकी समर्पित वस्तु श्री प्रभु जी अंगीकार करते और भगवत सेवा को कार्य जो करते सो ताप स्नेह सो करते सो और अपने हाथ सो सब सेवा करते, जो चार पहर करते और रात्रि में दोनों स्त्री पुरुष भगवत वार्ता करते। सो ऐसे करते बहुत दिन भय। तो एक समय पूर्व देश के सब वैष्णव मिलके ब्रज यात्रा करवे को चले। सो ता समय दो स्त्री पुरुष श्रीनाथ जी के दर्शन करवे को चले। तो कछुक दिन में श्रीनाथ जी द्वार आए पहुंचे।
सो श्री गोवर्धन पर्वत के ऊपर चढ़े। सो ता समय संध्या आरती को समय हतो। सो ता समय भीड़ बहुत हती। तब श्री गोवर्धन नाथ जी के मंदिर के किवार खुले। सो ताही समय दो स्त्री पुरुष मणि कोठा के भीतर धसे। तब श्री गोवर्धन नाथ जी के श्रीमुख की झांकी भई, पर आछे दर्शन नाय भये। तब वह स्त्री अपने मन में बहुत ही पश्चाताप करने लागी और अपने मन में कहने लागी, जो मैं इतनी दूर से परम दुर्लभ ऐसे दर्शन के अर्थ आई और भीतर हो गई, पर तो हूँ आछे दर्शन ना भये। सो या भीड़ में कहूँ खुद जाऊं तो कैसी करूं, ताते तुम मोको श्री गुसाई जी की कहानी ते दर्शन दो। सो स्त्री की या प्रकार की आरती जान श्री गोवर्धन नाथ जी आप मंदिर में ते उठ के भीड़ में धसके व ब्राह्मणी की ब्राह्मण की स्त्री को हाथ पकड़ के निज मंदिर में ले पधारे। सो पीठक की ओर तहाँ और हु ब्रजभक्त बैठे हते। सो ता ठौर श्री गोवर्धन नाथ जी याको बैठारे और आप आदिदेव कैसे हैं, आदिदेव कैसे हैं तैसे वाको दर्शन दिए, जो ऐसी कृपा करी। तब श्री गुसाई जी आप तो मंदिर में ठाड़े हते। सो यह बात जानी देखी और तो को यह बात में समझे नहीं। सो दर्शन को आए हते सो किए। ता पाछे टेरा आयो। तब सब लोग बाहर आए। तब वो ब्राह्मण अपनी स्त्री को ढूंढन लागो, पर कहूँ पाई नहीं। तब ऐसे करत सैन आरती के दर्शन हुए चुके। तब श्री गोवर्धन नाथ जी आप तो पौड़े। ता पाछे श्री गुसाई जी सब भीतरिया और Vaishnav पर्वत के नीचे उतरे और श्री गुसाई जी आप तो अपनी बैठक में गादी तकियान के ऊपर विराजे। तब ब्राह्मण ने श्री गुसाई जी से विनती करी, जो महाराज मेरी स्त्री तो सुंदर रूपवती हती और नवजोबना है, सो ताई ते आपके गांव में काहू ने राखी हो तो आप यह बात की ठीक करोगे और पूछो तो भली बात है। जो मेरी स्त्री ऐसी व्यभिचारिणी नहीं है, मैंने बहुत ढूंढी पर पाई नहीं और न जाने वो कहाँ है। तब श्री गुसाई जी ने सेवकन के देखत कहो, जो जहाँ होएगी वहाँ ठिकाने से ही होएगी, ताते अब तुम कछु चिंता मत करो और कहूँ गांव में ही होएगी। पाछे वो ब्राह्मण गयो। सो तरेटी के सब गांव में खोज करके सब कुंज में सब ठौर देख के आयो, पर वो पाई नहीं। तो वो ब्राह्मण रोमत रोमत श्री गुसाई जी के पास आयो। तब श्री गुसाई जी आप सब समाचार कहे, जो महाराजाधिराज मैं तो सब ठौर देख आया हूँ, पर वो कहूँ पाई नहीं। तब श्री गुसाई जी आप एकांत में ब्राह्मण सो कहे, जो तेरी स्त्री तो ठिकाने से रहे, सो तू रोवे मत और कछु चिंता मत करे, हम तो को मिलावेंगे। सो ऐसे श्री गुसाई जी ने ब्राह्मण को बहुत समाधान करे और कहो, जो तू सवेरे को भूखो है, कछु खाए हो नहीं है, सो रात्रि पहर डेढ़ हो गई है, सो याते तुम महाप्रसाद ले, ता पाछे तेरी स्त्री को मिलावेंगे। सो ऐसे बहुत ही समाधान करो, पर वो तो रोमत में रोमत ते रहे नहीं और कही जो महाराज मैं तो अपनी स्त्री को बिन देखे जलपान ना लेऊंगो और हों तो महाप्रसाद ना लेऊंगो, जो मेरी स्त्री तो परम कृपा पात्र भगवती है। सो दिन में भगवत सेवा करती और रात्रि में भगवत वार्ता करती, सो ऐसे काल निर्वाह करती। सो याही थे मैं कौन अपराध कियो है, सो मैं एकलो रहो, सो हों अब कैसे जीऊँगो। सो मुँह को ऐसो संग मिलनो दुर्लभ है, जो मैं तो स्त्री को ना ही रोमत हूँ, गुण वैष्णवता को रोमत हूँ, और अब मेरी कौन गति होगी। तब श्री गुसाई जी वह ब्राह्मण सो कहो जो तू काहे को रोवत है, जो तेरी स्त्री तो श्री गोवर्धन नाथ जी के पास है, वाको तो श्री गोवर्धन नाथ जी आपने अंगीकार कियो है। जो वाको श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन नाय भये हते, सो भीड़ बहुत हती, तब वाको ताप क्लेश भयो। तब श्री गोवर्धन नाथ जी आप वाको हाथ पकड़ के ले गए, सो पीठक की ओर और वो ब्रजभक्त बैठे हते, सो तिन में ले जाए के वाको बैठा रहे। सो श्री आचार्य जी की कहानी थे श्रीनाथ जी आप वाको आदिदैविक रूप से दर्शन दिए हैं और वाको हाथ पकड़ के ले पधारे। अब तो वो निजधाम में प्राप्त भई है और ब्रजभक्तन को सो मिली है। सोए सब निजधाम में मंदिर में ठाड़े हैं पर बोलत नहीं। सो अब यह बात में कौन बोले, और कोई तो यह बात में जाने हूँ नहीं है। तब वह ब्राह्मण ने विनती करी जो महाराज यह तो आपने कही जो वो तो निजधाम में लीला में प्राप्त वही है, सो लीला तो यह देह सो परे है, सो यह देह सो तो भगवत लीला के दर्शन नहीं होते। सो ऐसे आपके वचन योग्य है जो यह देह सो तो भगवत लीला में कैसे पहुंचे। तब श्री गोसाई जी आप वह ब्राह्मण सो कहे जो श्री गोवर्धन नाथ जी आप वाको प्रमेय बलते ले पधारे हैं। यह कहे यह जताए जो प्रभु कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम सर्व सामर्थ्य युक्त हैं, ताते जो चाहे सो करे, या में संशय करनो नहीं। तब श्री गुसाई जी आने गुसाई जी सो आने विनती करी जो महाराज आप मेरो ऐसे समाधान करत हो, पर मैं तो एक बार वाको देखूंगा तब मानूंगा। तब श्री गुसाई जी आप वाको कहे जो तू महाप्रसाद ले, पीछे तेरी स्त्री सो को मिलावेंगे। तब वह ब्राह्मण ने कही जो महाराज मैं तो महाप्रसाद ना ही लेऊंगा, जो मैं तो अपनी स्त्री को देखे बिना जलपान हूँ ना करूँगा। तब श्री गुसाई जी आप ब्राह्मण को हाथ पकड़ के पारासौली की ओर ले पधारे। तब तहाँ चंद्र सरोवर में चौतरा के ऊपर श्री गोवर्धन नाथ जी के दर्शन भये। तब श्री गोसाई जी ने श्री गोवर्धन नाथ जी से विनती करी जो महाराज या ब्राह्मण की स्त्री को दिखाई दो तो ये खान पान करे, जो ये बहुत रोमत है। तब श्रीनाथ जी आप ब्राह्मण को हाथ पकड़ के ले पधारे। तब तहाँ एकांत स्थल में जहाँ सकल जूत समूह बैठे हैं, तहाँ वाकी स्त्री श्री स्वामिनी जी के निकट सखीन पास ठाड़ी हती, सो दिखाई और कहे जो यह तेरी स्त्री है। और वह स्त्री सो श्री गोवर्धन नाथ जी कहे जो यह तेरो पति आयो है।
सो याको उत्तर दे। ऐसे कह के दिखाई। तब वह ब्राह्मण ने अपनी स्त्री से कही जो अब तू मेरे संग चल, मेरो मन फिरत है और मैंने जलपान होना कियो है, सो अब तू यहाँ ते बेग चल। तब स्त्री ने कही जो अब तो मैं तुम्हारे साथ न चलूंगी, मेरे तो यहाँ पूर्व संबंधी मिले हैं, सो अब मेरे लौकिक सो प्रयोजन नहीं है, ताते अब तुम अपने ठिकाने जाओ। तब इतनो कह के पाछे वहाँ देखे तो कछु नहीं है और वहाँ वो स्त्री हूँ नहीं है और ब्रजभक्त हूँ नहीं है। तब श्री गुसाई जी आप ब्राह्मण से कहे जो अरे ब्राह्मण अब तू यहाँ ते चल, अब यहाँ तेरो काम नहीं है। ता पाछे वो अपने डेरा को गयो। तब श्री गुसाई जी आपने वह ब्राह्मण को बहुत समाधान किया, पाछे वह को महाप्रसाद लवायो। तो वह ब्राह्मण ने गुसाई जी के श्री गुसाई जी के आग्रह थे कछु थोरो महाप्रसाद लियो। ता पाछे श्री गुसाई जी आप तो पौड़े। तब वह ब्राह्मण को बहुत ही विरह ताप क्लेश भयो और अत्यंत आतुरता भई और नेत्रों में ते आंसू की धारा चली। सो और वैष्णव पास सोए हते तिनको ताप लाग्यो। सोए वैष्णव तो दूर जाए के सोए। ता पाछे वाको अत्यंत ताप भयो, सो वाके प्राण दसों द्वार ते निकस गए। तब ब्राह्मण अपने संबंध में जाए के मिल्यो। भाव प्रकाश सो कहा जो निज स्वरूप में लीला में प्राप्त भयो। तब इन ब्राह्मण को सब वैष्णवन ने देखियो सो मरियो पर्यो है। तब वैष्णवन ने सब समाचार श्री गुसाई जी के आगे कहे जो महाराज या ब्राह्मण के नेत्र और मुख में ते अग्नि की सी ज्वाला उठी, सो वो सिर में ते चढ़ियो, सो हमको ताप लाग्यो, सो हम तो वहाँ ते और ठौर जाए के सोए, सो ताते अब तो या के प्राण निकस गए हैं और देह परी है। तब श्री गुसाई जी ये समाचार सुन के बहुत ही रोमांच भई। तब उन वैष्णवन सो आप श्री मुक्त कहे जो ये दो स्त्री पुरुष लीला में प्राप्त हुए और श्री गोवर्धन नाथ जी के सानिध्य पहुँचे। अब इनको कुछ बाधा रही नहीं है और अब ऐसे वैष्णव होने दुर्लभ, परम दुर्लभ है। ता पाछे श्री गुसाई जी आप श्रीमुख सो कहे जो तुमको या को सूतक लगेगो नहीं, जो अलौकिक रीत करो, पाछे स्नान मात्र सो शुद्ध होगे। ता पाछे श्री गुसाई जी आप तीन दिन उदास रहे। ता पाछे श्री गोवर्धन नाथ जी ने समाधान कियो जो सब इन स्त्री पुरुष जो जब इन स्त्री पुरुष की बात चलती तब श्री गुसाई जी को हृदय भरे आवतो। भाव प्रकाश यह वार्ता का अभिप्राय यह है जो यह मार्ग में ताप क्लेश विरह ही मुख्य साधन है। ताप क्लेश पूर्वक को विरह कर भगवत सेवा दर्शन करे तो प्रभु वाको यह बात साक्षात अंगीकार करत हैं। ताते वैष्णव को ताप क्लेश विरह की भावना अहर्निश करनो यह जताए। सो वे स्त्री पुरुष श्री गुसाई जी के ऐसे कृपा पात्र भगवदीय थे, ताते इनकी वार्ता कहाँ ताई कहिए। यहाँ 225 वार्ता प्रसंग विश्राम हुए और आज की वार्ता को यहीं विश्राम करें। सो सब वैष्णवन को जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे।